सबसे पहले तो सावन के तीसरे सोमवारी की आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, जब हम अपना पिक्सलैब एप्लीकेशन ओपन करते हैं उसके बाद हम यहां पर फॉन्ट वाले सेक्शन में आते हैं और उसके बाद माई फॉन्ट में जाते हैं और यहां पर क्लिक करके हम कोई भी फॉन्ट ऐड करने की कोशिश करते हैं तो भैया फॉन्ट ऐड नहीं हो रहा है, कुछ इस तरीके से लिखा हुआ आ जा रहा है। तो हम अपने पिक्सलैब एप्लीकेशन में फॉन्ट ऐड कैसे करेंगे, यह जो फॉन्ट ऐड का प्रॉब्लम आ रहा है इसे हम फिक्स कैसे करेंगे, यही मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो को करते हैं इसे स्टार्ट। मैं हूं आपका दोस्त मंगेश कुमार और स्वागत है आप सभी लोगों का Mangesh Kumar 2.0 चैनल के एक नए वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा जानकारी दे दूँ, अगर आप YouTube Complete Course का सारा वीडियो बिल्कुल फ्री में देखना चाहते हैं तो लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हैं। बाहर बारिश हो रहा है जिसकी वजह से थोड़ा क्वालिटी में आपको अंतर मिल सकता है साउंड के। अब चलिए दोस्तों हम क्या करते हैं कि यहाँ पर मोबाइल के स्क्रीन पर आके आपको स्टेप बता देते हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन से जो पिक्सलैब एप्लीकेशन है इसको अनइंस्टॉल कर देना है, यानी कि अपने फ़ोन से उड़ा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। जैसे कि हम यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेते हैं। जब आप गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कीजिएगा तो इस तरीके से आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो सर्च लिस्ट दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको लिखना है pixellab old version. चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं pixellab old version. लिख के हम सर्च करते हैं तो भैया यहाँ पर जो सबसे ऊपर हमको लिंक मिला इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। किसी पर भी जा सकते हैं लेकिन जो सबसे ऊपर मिला है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप आ सकते हैं। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पर थोड़ा नीचे की तरफ आना है। तो यहाँ पर हर साल का आपको पिक्सलैब ऐप मिल जाएगा। अब थोड़ा याद कीजिए कि किस समय पिक्सलैब एप्लीकेशन में फॉन्ट ऐड होता था। 2020, उसमें डायरेक्ट आप डाउनलोड करके ऐड कर सकते थे। तो यहाँ पर 2020 वाला आप ढूंढ लीजिए कि कहाँ पे है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि 2020 वाला हमको यहाँ पर मिल जा रहा है, तो हमको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जिस पर भी आप क्लिक करना चाहते हैं क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं और ऐड करके देख सकते हैं कि कौन आपके फ़ोन में सपोर्ट कर रहा है। जैसे कि हम यह डाउनलोड कर रहे हैं, अगर यह सपोर्ट नहीं कर रहा है तो कोई और डाउनलोड करके हम देखेंगे और उसमें देखेंगे कि सपोर्ट कर रहा है कि नहीं। तो आप जैसे कि हम क्लिक किए, उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आइएगा तो यहाँ पर आपको डाउनलोड का एक बटन मिल जाएगा। तो इसी डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करना है। क्लिक कीजिएगा तो परमिशन में आएगा, अलाउ कर दीजिएगा, ओके आएगा। उसके बाद ओके कर दीजिएगा तो डाउनलोड होने लगेगा, नहीं तो डाउनलोड का बटन मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिएगा तो डाउनलोड होगा। जैसे कि मेरा डाउनलोड हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि पहले से हम डाउनलोड करके रखे थे तो हमारा डाउनलोड हो चुका है। अब देखने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर दोस्तों ऊपर की तरफ ये जो तीन बिंदु दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कीजिएगा।
उसके बाद डाउनलोड में आइएगा तो यहाँ पर सबसे ऊपर ही आपका डाउनलोड दिखाई देगा, जैसे कि मेरा डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करना है। जिस तरीके से आप अपने फ़ोन में पिक्सलैब एप्लीकेशन या किसी भी ऐप को इंस्टॉल करते हैं उस तरीके से आपको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद ओपन वाले पर क्लिक करके इस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। परमिशन आएगा तो अलाउ कर देना है या न्यू टेक्स्ट है इसी पर दिखाते हैं कि ऐड हुआ कि नहीं। इसके लिए हम यहाँ पर ए पे क्लिक करते हैं और उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे फॉन्ट में आते हैं, माई फॉन्ट में आते हैं। तो देखिए पहले से हम अपने फ़ोन में कुछ फॉन्ट को एक्सट्रैक्ट करके रखे थे, कुछ में अनजिप दिखाई देता है तो अनजिप करके रखे थे, तो ऑटोमेटिक हमारा यहाँ पर ऐड होके आ चुका है। अगर आप ऐड करना चाहते हैं मैनुअली तो यहाँ पर इस जो कि टेक्स्ट वाले पर आप क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको डाउनलोड में आना है और उसके बाद जो जो ऐड करना चाहते हैं उस पर टिक मार्क लगा के ऐड पर क्लिक कर दीजिएगा, वह आपका यहाँ पर ऐड होके आ जाता है। तो इस तरीके से पिक्सलैब एप्लीकेशन के फॉन्ट ऐड प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है और ऐड किया जाता है। यह आपको समझ में आ गया। चलिए दोस्तों हम आपको एक और वीडियो बना के दे दिए जिसमें हम आपको बताएं कि पिक्सलैब एप्लीकेशन में फॉन्ट को ऐड कैसे किया जाता है। इस पर वीडियो है हमारे चैनल पे, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर भी क्लिक करके उस वीडियो को आप देख सकते हैं।